नमस्कार दोस्तों, welcome to the new video और इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप लोगों के answers यह दो बहुत सारे लोग मुझे message करते हैं नया financial year open हो गया है सर यूट्यूब पर active हो जो तो finally मैं यूट्यूब पर active हो चुका हूँ और आप लोगों के questions के answers भी दूँगा वीडियो में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के फाइदे की मैं आज बात करने वाला हूँ मुझे बहुत सारे लोग बोरते सर मैं college जाता हूँ मैं university जाता हूँ मैं एक freelancer हूँ मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं capital में लगा हूँ या trading screen पे लगा हूँ अब सर मैं कोई एक चीज कर सकता हूँ देखो या तो आप capital बढ़ा लो एक लाख रुपे का capital कर लो या तो आप एक लाख रुपे का एक laptop ले लो साथ में दो screen ले लो जिससे आप अच्छी सी trading कर पाओ अब सर जरूरी है कि तीन चार screen का setup देखो यार screen एक से भी काम होता है चार से भी होता है चार में काम जोड़ा easy हो जाता है कैसे एक screen पे जैसे मैं nifty का spot price open करता हूँ मैं जब nifty trade करता हूँ इस एक screen पे nifty का spot price खुला दूसरे screen पे आप देखोगे मैंने उसका premium का चार्ट खोला मतलब अगर 23,000 का call मुझे buy करना है वो मैं देख रहा हूँ अब मुझे ये भी जानना है कि और लोग market में क्या कर रहे तो मैं use करता हूँ OI data, open interest का data अब open interest का data देखने के लिए भी मेरे को एक screen चाहिए तो यार देखो मैं चाहूँ तो one by one minimize करू, maximize करू, minimize करू, maximize करू करू करके एक मैं कर सकता हूँ बहुत complicated है उन्हों राइता फैला दू, but मेरे पास थोड़ा सा capital था तो मैंने 10-10,000 की दो screen ले लिए, लाख रुपे का एक laptop ले लिया और एक और TV लगा दी बड़ी सी, जिसमें कोई news आता है, तो मैं तुरंट देख लेता हूँ इस आप का नेम है punch trade और इस पर trade कर सकते हो, यह market pulse securities के तरफ से है, इसका save ही registration number, NAC registration number यहां दिया हुआ है, team buttons पे click करोगे तो phone report, contracts and logout का button आजाएगा, और आगे आप यहाँ पर click करोगे indicators के उपर तो आप अपर strategies चालू कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर indicators पे click करता हूँ, exponential moving average के ऊपर चल रहा है, मतलब मेरा trade सहीं जाने वाला है, अब मैं यहाँ पर trade लूँगा, trade कैसे लेना, यहाँ पर आप देखो के positions दिखा रहा है, side पर RSI दिखा रहा है, super trend दिखा रहा है, सारी values, जो मैं travel करता है बड़ा easy हो जाता है, अब जैसे मुझे चाहिए, 11 रुप call खरीदना है, call के उपर click करूँगा, ठीक है, यहाँ पर directly मैं जाके buy कर सकता हूँ, अब यहाँ पर जो fund अभी रखे हुआ है, demo broker पर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, उस पर कम है, तो मैं और चोटा option देख लेता हूँ, देख लो, ठीक है, यह यहाँ पर चल रहा है, मान market order में पहले खरीदना चाहता हूँ, तो मैंने click किया, punch किया, और यहाँ पर आप देखोगे, कि मेरा order complete हो गया, और वो मेरे order book के अंदर, positions के अंदर आपको show कर रहा है, कि मैंने यह order लगाया है, मेरा PNL आ गया, ठीक, अब जैसे-जैसे market उपर जाएगा, मुझे profit होगा, और उसके बाद मैं इसको sell कर सकता, तो जब तक यह trade चल रहा है, मैं आपको और features दिखा देता हूँ, एक तो यहाँ से आप call put graph direct देख सकते हो, आपको इधर उधर जाने की जोरत नहीं है, ठीक है, इसके बाद मानलो, आपको चाहिए और data, पाच मिनिट का time frame, तीन मिनिट क खूलने की जोरत नहीं, एक ही screen के अंदर आप सब कर सकते हो, और इसके बाद अगर आप देखोगे, कि यहाँ पर मेरा profit चालू होगे, आप मानलो मेरे को इसको book करना है, तो मैं कुछ नहीं करूँगा वापिस से, कौन सा वाला लिया था मैंने, 22,750, तो मेरे को कुछ नहीं profit जो है, वो book हो चुका है, जी हाँ, 0-0 हुआ, जादा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि मैंने limit order नहीं लगाया था, but this is how you can exactly trade, and जब आप और आगे जाओगे, तो आप ऐसे trading start कर सकते, अब जैसे chart यहाँ पर चल रहा है, ऐसे तो मैं out of the money option suggest नहीं करता, क्योंकि बहुत risky होते है कम capital में भले हो जाता है 200, 300, 500 में, बर risky होते हैं, तो I will always go with add the money, ठीक है मैंने आपको एक demo लेके दिखाया, अब मान लो कि आपको data पढ़ना है, कि और क्या-क्या चल रहा है, तो उपर के 3 boxes पे click करोगे, you will see every data, PCR ratio, put call ratio 1.04 का है, India Wix गिरा हुआ है, 18% से जो की चल रहा है, 10. 10.31 पे, top contributors के हैं, आज के, grassim है, sun pharma है, फार्ती एडल है, MNM है, green वाले जो है, उपर जाने वाले, top contributors, red वाले जो नीचे जाने वाले, 5-day का price range कहां चल रहा है, उसके बाद, OI data सबसे जादा खाया है, add the money के अंदर दिख रहा हूँगा, जिसे मैं आपको बताया, OI change कहा कहां पर जादा आ रहा है, नीचे top traded strikes कौन से, तो मतलब इतना easy कर दिया है, इसको trade करना, मानलो nifty के जगह मैं को कुछ और trade करना है, मानलो मेरे को यहां पर trade करना है, DLF, तो मैं DLF का chart खोल सकता हूँ, और directly click करके यहां पर trade कर सकता हूँ, मुझे मानलो लगा कि 891 का ही ख खरीदना है, मैं जाके यहां पर इसका put खरीद सकता हूँ, limit order लगाने, stop loss order लगाने, यहां से select कर सकता हूँ, और directly punch button पर click करके इसको buy or sell कर सकता हूँ, इतना easy कर दिया है, इस broker ने आपके लिए trade करना, जिसकी कोई limit नहीं है, guys, expiry change करना है, तो यहां पर expiry change कर सकता हूँ, अब जिसे nifty में हमने call का trade लिया था, आपको याद होगा, भाग गया market, पर हमने पहले exit कर दिया, क्योंकि मैं आपको दिखा रहा था, अगर मैं इसमें trade कर रहा था, तो मैं पूरा hold करता, तो this is how you can trade, crossover बना, EMA का, देखो कि एकदम pass आ गया था, golden point बना, दोनों एक साथ आ और वहीं पर से green bar एकदम उपर जाना चालू हो गई, और इसको trade करना बहुत easy हो गया, call और put के सारे graphs यहाँ पर मैं देख सकता हूँ, अब मानलो आपका सारा काम हो गया, आपको और indicators लगाना है, तो कुछ नहीं, जस्ट आपको click करना है, new आले button पे, indicators पे आपको MACD लगान सकते हो 60-40 वाला, तो यहाँ पर आपका RSI लग गया, तो हर एक चीज यहाँ पर आपको दिखेगी, काम करते हुए, and this is how you can trade, and आप देख रहे हो, Nifty के graph कितने peak points से उपर जा रहे, just check it out yourself, अभी हमने trade लिया था, मैने ता आपको दिखाने के ले exit कर दिया, बढ़ तीन green candles आ the related documents carefully before investing